साई की बात। बच्चे, मैं जानता हूँ इस वक्त ना तुम किसी चिंता में हो कि वो काम जो तुम्हारा उलझ गया है ना, अटक गया है और तुम समझ नहीं आ रहा कि तुम वो कैसे करोगे, नहीं समझ में आ रहा ना, क्योंकि जिस इंसान का कर्ज है तुम पर वो तुमसे मांग रहा है और तुम्हारे पास वो देने को है नहीं, और जिसको तुमने दिया हुआ है ना वो तुम्हें देने को तैयार नहीं हो रहा। बहुत परेशान हो ना तुम। तो सुनो, चिंता मत करो, मैं ऐसा कुछ करवा दूंगा कि सब कुछ हो जाएगा, सारा सब कुछ मैं करवा दूंगा। जो ये मामला है ना ये सुलझ जाएगा, तुम बिल्कुल परेशान मत हो। जिसको तुमसे लेना है ना तुम उसे समय पर दे पाओगे। जो उसने तिथि निर्धारित की है ना उस तिथि तक तुम्हें देना है ना, वो हो जाएगा। और जिससे तुम्हें लेना है ना, जिस इंसान से तुम्हें लेना है उसका भी हो जाएगा। तुम बिल्कुल चिंता मत करो। तुम बहुत परेशान हो कि कैसे क्या होगा, क्योंकि एक निर्धारित तिथि है, तुम्हें तभी तक वो काम करना है। मैं जानता हूँ, लेकिन तुम परेशान मत हो। जो ये चुनौती तुम्हारे सामने आ गई है ना, तो बस चिंता मत करो, मैं निपटा दूंगा। लेकिन एक बात कहूँ तुमसे, जब ना तुम्हारे पास होता है ना तब तुम उसकी कदर नहीं करते हो बिल्कुल भी। देखो, मैंने हमेशा कहा है कि जितने पैसे तुम्हारे पास होते हैं ना उसमें से कुछ बचा कर रखा करो किसी ऐसी घटना के लिए जो घटना अचानक से ही घट जाती है और फिर तुम परेशान हो जाते हो, चिंता करने लगते हो, है ना। तो वो चिंता भी तुम्हारी ख़त्म हो जाएगी अगर तुम थोड़ा सा संजो कर चलोगे, थोड़ा समेट कर चलोगे ना, तो सब कुछ हो जाएगा। देखो, जो खर्च है ना वो खर्चे अपने कम करो, क्योंकि तुम्हारे खर्चे धीरे धीरे बहुत बढ़ते जा रहे हैं, बहुत बढ़ते जा रहे हैं। जब तुम कम कमाते थे तब तुम्हारे खर्चे उतने थे, कभी गौर करना। और जब तुम आज ज़्यादा कमाते हो, मैंने तुम्हें ज़्यादा तुम्हारा वेतन करवा दिया, तो तुम्हारे खर्चे उतना ही बढ़ गए। तो सोचो उस बात को, जब तुम इतना कम कमाते थे तब भी तुम उसमें गुजारा करते थे ना, तो फिर आज क्या हुआ है, आज क्या हो गया है तुम्हें, क्यों तुम्हारे खर्चे बढ़ने लग गए हैं, क्यों तुम्हारे खर्चे उतने ही नहीं हैं जितने पहले हुआ करते थे। तो बात को देखो, समझो और सुनो, जीत तुम्हारी होगी अगर तुम और मैं, हम दोनों मिलकर काम करेंगे ना, तो जीत तुम्हारी अवश्य होगी, निश्चित ही होगी मेरे बच्चे, उसे कोई टाल नहीं सकता। और सुनो, यदि मेरा तुम उदी जल लेना शुरू करोगे तो तुम जहां भ्रमित हो रहे हो ना, तुम बिल्कुल सही जगह पर पहुंच जाओगे। तुम चाहे अपना विवेक लगाओ, बुद्धि लगाओ, मत लगाओ, लेकिन कम से कम में तुम अपनी सफलता को प्राप्त कर लोगे, क्योंकि तुम मेरे खास बच्चे हो। लेकिन तुम्हें एक काम करना होगा, पूरा दिन में से एक खास वक्त चुनना होगा जिस वक्त में तुम्हें वो उदी जल लेना है मेरे बच्चे, और उदी जल को बिल्कुल सकारात्मकता से लेना होगा, अच्छी सोच से, अच्छे विचारों से। और कम से कम एक महीना करके देखो, कम से कम एक महीना। तुम एक महीना करोगे ना तो मैं सौ प्रतिशत कहता हूँ कि वो तुम्हारी ज़िंदगी में उतर जाएगा, तुम्हारी आदत बन जाएगी। और एक महीने के अंदर तुम्हारे साथ इतने चमत्कार होंगे ना, इतना सब कुछ होगा कि तुम खुद कहोगे कि हाँ साई आप हो।
आप उदी के रूप में हो, वो महज राख तुम्हारे लिए तुम्हारी ज़िंदगी बन जाएगी। और मेरी उदी कई मेरे बच्चों के लिए ना उनका जीवन दान है, उनके लिए रामबाण है, उनके लिए संजीवनी है, उनके लिए पूरी दुनिया है, उनका साई है उदी में। तो मेरे बच्चे, मैं तुम्हारी ज़िंदगी में भी वही वही चमत्कार, वही चीज़ें लाना चाहता हूँ, इस बात को तुम समझो। और सुनो, जो चीज़ खो गई है ना, जो चीज़ उसके बारे में सोच सोच कर परेशान मत हो। देखो, जो चीज़ तुम्हारे नहीं थी वो तुमसे खो गई, उसके बारे में सोचते रहोगे तो अपने आप को परेशान करोगे, बल्कि आगे मेहनत करो, सब चीज़ें करो, मैं आगे वही चीज़, उससे भी बेहतरीन चीज़ तुम्हें दिलवा दूँगा, चिंता बिल्कुल भी मत करना। और मैं अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि तुमने अभी हाल ही में कुछ बहुत कीमती जेवरात अपने घर में रखे हुए हैं लाकर, और तुम शौक शौक में आकर हर किसी को दिखाने भी लगते हो कि मैंने ये रखा हुआ है। तुम्हें समझ नहीं है मेरे बच्चे, क्या क्या वो कीमती जेवरात कोई छोटे मोटे पैसों का है क्या? इतना बड़ा है वो, इतना कीमती है वो, तुम्हें समझ होनी चाहिए। उससे तुम्हारी जान का खतरा भी हो सकता है। तुम ऐसे ही उसको अलमारी में रख देते हो, ऐसे ही बिना किसी सुरक्षा के, ऐसे कैसे कर सकते हो तुम? इतने समझदार हो तुम और ऐसी बच्चों वाली हरकतें कैसे कर सकते हो? और जब कोई आते जाते हो तो अकेले सिर्फ एक ताले में बंद कर जाते हो, वहाँ ना कोई सुरक्षा है ना कुछ है। अगर कल को वो खो गया तो कौन उसकी जिम्मेदारी लेगा बताओ? वो इतना कीमती है कि तुम्हारे ज़िंदगी की जमा पूंजी है वो। अगर वो चली गई तो क्या करोगे बताओ? तुम्हें समझ में आता है? तो पहले उसे हटाओ वहाँ से और किसी सुरक्षित जगह पर उसे पहुंचवाओ जहाँ पर उसकी रखवाली हो सके, सुरक्षा हो सके सही तरीके से। और सुनो, तुम पर जो कर्जा है ना मेरे बच्चे, तो कर्जा लौटा देना। जिसका कर्जा है उसका कर्जा लौटा देना। अभी हाल ही में मेरे लिए या अपने लिए कुछ भी मत करो, पहले उसका कर्जा लौटाओ जिसका कर्जा तुम्हारे ऊपर है। और एक बात कहूँ, अगर हम किसी से कुछ लेते हैं ना तो वो हमारे ऊपर कर्जा ही होता है, उसे चुकाना होता है। लेकिन जो मैं तुम्हें देता हूँ ना वो आशीर्वाद होता है, वो कर्जा नहीं होता। मैं तो तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ, बहुत सारा आशीर्वाद, और तुम अगर मुझे देते हो ना तो तुम्हारा विश्वास होता है वो। बस तुम्हारा और मेरा यही रिश्ता है। और सुनो, अगर आजकल तुम जल्दी नहीं उठ पा रहे हो सुबह सुबह, तो एकदम से इतना कोशिश मत करो, परेशान मत हो, अपने स्वास्थ्य को परेशान मत करो मेरे बच्चे। धीरे धीरे कोशिश करो, एक डेढ़ साल में तुम्हें आदत पड़ जाएगी और तुम बहुत आगे निकल चुके होगे। एक डेढ़ साल का वक्त दो अपने आप को। वैसे मैं तुम्हें रोज़ उठाता हूँ, आता हूँ तुम्हारे पास, लेकिन जब तुम उठते हो फिर समय देखकर सो जाते हो, क्योंकि ना रात में तुम बहुत देरी से सोते हो, बहुत देरी से, और यही कारण है कि तुम सुबह जल्दी नहीं उठ पाते हो। जब तुम रात को इतना देरी से सोओगे तो शरीर को आराम कैसे मिलेगा, तो सुबह कैसे उठ पाओगे बताओ? थोड़ा रात में ना जल्दी सोने की आदत डालो, ठीक है ना? और एक बात कहूँ तुमसे, तुम ना अपने आप को जो अलग समझते हो ना सबसे, तुम अलग हो, मैं मानता हूँ, बहुत अलग हो तुम। लेकिन जब समाज की बात आती है ना, जब कभी कभी हमें समाज के साथ चलना होता है तो समाज के साथ भी चला करो। देखो, अलग रहना बहुत अच्छी बात है। मैंने तुम्हें अलग रहने को कहा है, लेकिन इतना भी अलग रहने को नहीं कहा कि तुम बिल्कुल ही कहीं आना जाना बिल्कुल बंद कर दो। जाया करो। जहाँ पर मेरा भजन हो, मेरी आरती हो ना, वहाँ पर जाया करो। वहाँ पर तुम्हें अच्छा महसूस होगा। और जो तुम्हारी ये आदत हो गई है ना कभी कभी तुम हर किसी के मुँह पर मना कर देते हो, सीधा मना कर देते हो तो ऐसे मना मत किया करो। सामने वाले को बुरा भी लग सकता है ना तो मना करने के सौ तरीके होते हैं अलग अलग तरीके होते हैं। तुम किसी अलग तरह से, अलग तरीके से तुम उन्हें मना भी कर सकते हो, जिससे उन्हें बुरा भी ना लगे और तुम मना भी कर पाओ, ठीक है ना? जो काम तुम्हारा करने का मन नहीं है तो मना कर दो, मैं मना नहीं करता, लेकिन कहने का तरीका थोड़ा बदलो अपना। ऐसे उखड़े उखड़े पन में, कठोरता में, शब्दों में मत बोला करो, सामने वाले को बुरा लग जाता है मेरे बच्चे। और सुनो, जब भी मेरे मंदिर आते हो ना तो मेरे आरती के वक्त आया करो। जब तुम मेरे आरती में आओगे, आरती में शामिल रहोगे तो तुम्हें बहुत अच्छा महसूस होगा, तुम्हें अच्छा लगेगा मेरी आरती में आकर, और मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा तुम्हें वहाँ पर देखकर मेरे बच्चे, मुझे बहुत अच्छा महसूस होगा। और सुनो, जब भी तुम योजना बनाते हो ना, तो आज की बनाओ, कल की बनाओ, परसों की बनाओ, लेकिन आने वाले भविष्य की, दस सालों की, पंद्रह सालों की, बीस सालों की, वो मत बनाओ मेरे बच्चे, क्योंकि तुम्हें आने वाले दस दिनों का नहीं पता, आने वाले अगले महीने का नहीं पता, तो तुम इतने बरसों साल तुम कैसे तुम योजना बना सकते हो, इतना आगे कैसे सोच सकते हो? क्योंकि इंसान को तो पल का भरोसा नहीं होता, इतना आगे का मत सोचा करो। और वैसे चिंता क्यों करते हो, सब कुछ हो जाएगा, तुम बिल्कुल चिंता मत करो, मैं हूँ तुम्हारे साथ। और सुनो, तुम ना बहुत कुछ अब अकेले करने वाले हो, बहुत कुछ, और तुम बहुत खुश रहने वाले हो, और अकेले ही ना, अकेले के दम पर तुम अपनी जीत को हासिल करोगे, देखना। और अपने ही दम पर अपनी खोई हुई इज्जत वापस लोगे, तुम देखना मेरे बच्चे, और तुम खुद करोगे, क्योंकि मैं तुम्हारे अंदर इतना आत्मविश्वास, इतनी हिम्मत देने वाला हूँ ना, तुम्हें इतनी शक्ति देने वाला हूँ कि तुम अपने दम पर ही सब कुछ करोगे, सब कुछ। खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।